हेलो दोस्तों, welcome back to your channel. मेरा नाम है Shubham और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले यूडेमी के प्रीमियम कोर्सेज के बारे में, जो कि पेड कोर्सेज हैं, लेकिन उनको आप सभी लोग बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने वाले हो। साथ ही में इन सभी कोर्सेज में आपको सर्टिफिकेट भी बिल्कुल फ्री में मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारे सारे courses one by one. So दोस्तों ये कोर्स आता है आज की हमारी वीडियो का कोर्स नंबर वन एंड इसका टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Adobe Photoshop CC your complete beginner to advance class. तो दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट फोटो एडिटिंग वाली फील्ड में है, आप अडोबे फोटोशॉप सीखना चाहते हैं, तो ये कोर्स आप सभी के लिए रहने वाला है काफ़ी बढ़िया कोर्स। और दोस्तों इनमें से किसी भी कोर्स में बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए आपको फॉलो करना है एक स्पेशल प्रोसीजर, उसके बारे में मैं आपको कोर्स नंबर टू के बाद बताऊँगा। तो अगर आपको एनरोल करवाना है तो आप इनमें से किसी भी कोर्स में बिल्कुल फ्री में बहुत आसानी से एनरोल करवा पाओगे। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर टू। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पर communication mini master class be more engaging. So दोस्तों अगर आपको अपनी एंगेजमेंट बढ़ानी है, आपको एक एंगेजिंग पर्सन फील करना है या फिर अपने आप को एक काफ़ी बढ़िया पर्सन बनाना है in comparison to the personal development जो अभी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, या फिर आप लोगों से कैसे इंटरैक्ट करते हो, इन सभी चीज़ों को आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को कैसे बेटर कर सकते हो, ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स की मदद से गेन कर पाओगे। काफ़ी अच्छा कोर्स है, अगर आपका मन है, आपका इंटरेस्ट है तो ज़रूर से आप एनरोल करवा सकते हैं। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कोर्स नंबर टू के बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको इनमें से किसी भी कोर्स में एनरोल करवाना है। तो देखो दोस्तों यहाँ पर इस समय पर यूडेमी पर यूडेमी में सॉरी दोस्तों यूडेमी में कुछ इशू चल रहा है कूपन के रिगार्डिंग। तो होता क्या है, इंडिया के रीजन में जो कूपन से काफ़ी जल्दी एक्सपायर हो जाते हैं, तो आपको कोर्स फ्री में नहीं मिलता। तो अगर जो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हैं उनको यूज़ करने के बाद भी आप कोर्स में फ्री में एनरोल नहीं करवा पा रहे, तो आपको यूज़ करना पड़ेगा वीपीएन, जिसका नाम है पी साइफन, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हो। और आपको यहाँ पर लोकेशन यूज़ करनी है यूनाइटेड किंगडम की, जैसे भी मैंने सेट कर रखा है। और आपको डिटेल्ड प्रोसेस समझने के लिए वीडियो का लिंक यार ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, उसको यार बिल्कुल भी मिस मत करना, उसको जाके आराम से देखो, समझो पूरा प्रोसेस, बहुत आसान प्रोसेस है। उसको जैसे ही आप फॉलो करोगे तो जितने भी कोर्स आपको दिख रहे हैं ना, बहुत आसानी से इन सभी में आप बिल्कुल फ्री में एनरोल करवा पाओगे। उसको जाके जरूर देखना है, बिल्कुल भी मिस मत करना। वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन पर है। और ये जब आप वीपीएन एनेबल करवा लो तो इस चीज़ को वेरीफाई कर लेना कि आपका कोर्स का प्राइस यूरो करेंसी में शो हो रहा है, क्योंकि हमने यूनाइटेड किंगडम की लोकेशन सेट करी है। चलते हैं हमारे अगले यूडेमी कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर थ्री। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है मास्टर बजट्स मैनेजरियल अकाउंटिंग या फिर कॉस्ट अकाउंटिंग। दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट बिजनेस वाली फील्ड में है और आपको अकाउंटिंग के बारे में जानकारी गेन करनी कि यार बजट कैसे मैनेज करा जाता है, कैसे प्लान करा जाता है, तो ये सारी नॉलेज आप बहुत बढ़िया तरीके से, ये काफ़ी अच्छा रेटिंग वाला कोर्स है, फोर पॉइंट सेवन स्टार की इसमें रेटिंग अवेलेबल है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है अकाउंटिंग वाली फील्ड में, बजट के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हो, अगर आप बिजनेस करना चाहते हो या फिर अपने घर का बजट मैनेज करना चाहते हो काफ़ी एफिशिएंटली, जिससे कि आप खर्चों को रिड्यूस करके सेविंग को इंक्रीज़ कर पाओ, तो ज़रूर से यार इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर फोर। टाइटल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है responsibility accounting and performance measurements. तो दोस्तों अगर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग के बारे में समझना है, साथ ही में सीखना है कि कैसे इसे करा जाता है एंड कैसे किसी भी चीज़ की, किसी भी पर्सन की, किसी भी टास्क की परफॉर्मेंस को मेजर करा जाता है, ये कैसे अकाउंटिंग में लाए करते हैं, कैसे इनको कैलकुलेट करा जाता है, ये सारी नॉलेज आप यहाँ काफ़ी डिटेल्ड तरीके से गेन कर पाओगे। तो अगर इंटरेस्ट है तो बिल्कुल यार इस कोर्स को मिस मत करना। बहुत अच्छा कंसेप्ट है परफॉर्मेंस मैनेजमेंट का, जिसको आप यहाँ पर सीख सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर फाइव। टाइटल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है complete guide to Pinterest and Pinterest growth 2021। So दोस्तों अगर आपको पिंटरेस्ट के बारे में जानकारी गेन करनी कि कैसे ये प्लेटफॉर्म काम करता है, यहाँ पर कैसे मार्केटिंग करी जाती है, यहाँ पर कैसे ग्रोथ को आप बहुत आसानी से और क्या तरीके रहते हैं जिनसे आप एफिशिएंटली लॉन्ग टर्म के लिए अपनी ग्रोथ कर पाओगे, तो ये सारी नॉलेज बहुत अच्छे तरीके से आप गेन कर सकते हो इस कोर्स की मदद से। तो अगर आपको इंटरेस्ट है इस फील्ड में, आप पिंटरेस्ट के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हैं तो एनरोल करवा सकते हैं। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आ जाता है कोर्स नंबर सिक्स। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है modern niche marketing niche website for beginners. तो दोस्तों अगर आपको समझना है कि कैसे एक नीश को पकड़ के, फॉर एग्जांपल एक नीश का मतलब हो गया एक पर्टिकुलर कैटेगरी, तो कैसे एक कैटेगरी में आप बेटर परफॉर्म कर सकते हो, कैसे बेटर मार्केटिंग कर सकते हो, कैसे बेटर ऑडियंस को अचीव कर सकते हो, ये सारी नॉलेज आप यहाँ पर बिल्कुल बिगिनर लेवल से गेन कर पाओगे। तो अगर इंटरेस्ट है तो ज़रूर से एनरोल करवाना, काफ़ी रिकमेंडेड कोर्स है। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर सेवन। टाइटल आपको देखने का मिल जाता है केटोजेनिक डाइट। तो दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट न्यूट्रिशन डाइट के बारे में रहता है, आप सीखना चाहते हो हेल्थ एंड फिटनेस के बारे में, तो यहाँ पर आप काफ़ी बढ़िया चीज़ें सीख पाओगे, जैसे कि लूज वेट के बारे में, रीबूट योर मेटाबॉलिज्म, जिससे कि आप हेल्दी फील कर पाओगे। साथ ही में आपको सीखना पड़ेगा यहाँ पर कीटोजेनिक डाइट के बारे में। तो अगर सीखना है कि यार कीटोजेनिक क्या रहता है, क्या सब बोलते रहते हैं, ऑनलाइन भी काफ़ी सारा चलता है कीटो डाइट, तो ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में गेन कर पाओगे और अपनी नॉलेज को काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव कर पाओगे। और अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हो तो अपनी हेल्थ भी आप बेटर लेवल पर लेके जा पाओगे। तो अगर इंटरेस्ट है तो यार एनरोल करवा सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर एट। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है YouTube marketing empire the blueprint to YouTube marketing. So दोस्तों अगर आपको सीखना है कि यार ये यूट्यूब पर मार्केटिंग कैसे करी जाती है, इससे कैसे आप एक बिजनेस क्रिएट कर सकते हो, क्या वैल्यू है यूट्यूब की मार्केटिंग की, आपको एक बात बता देता हूँ जो बिल्कुल एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, मे बी आप में से नाइन्टी परसेंट लोगों को पता भी होगा, बट फिर भी मैं रिपीट कर देता हूँ कि यूट्यूब अपने वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट सर्च इंजन है आफ्टर गूगल। तो गूगल के बाद यूट्यूब ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर सबसे ज़्यादा चीज़ें सर्च करी जाती हैं। तो समझो अगर वहाँ पर आप अपना करियर देखते हो कि कैसे वहाँ पर मार्केटिंग को मैनेज करा जाता है या यूट्यूब मार्केटिंग कैसे होती है, तो काफ़ी सारे ब्रांड्स आपको अप्रोच कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी स्किल है कि अगर आपको इंटरेस्ट है नॉन टेक चीज़ों में, आपको समझना है कि कैसे ये प्लेटफॉर्म्स पैसा कमाते हैं, कैसे एडवर्टाइजमेंट चलता है, ये सारी नॉलेज आप काफ़ी अच्छे तरीके से गेन कर सकते हो। तो अगर इस फील्ड में इंटरेस्ट है तो ज़रूर से आप एक चांस दे सकते हो, इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर नाइन। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है ब्लॉगिंग फॉर बिगिनर्स। तो दोस्तों start a blog discover passive income. दोस्तों यहाँ पर आप समझ रहे हो दो शब्द लिखे हैं, एक पैसिव एक इनकम। पैसिव इनकम का मतलब है कि आपने एक काम कर दिया और अब आप उसमें डेली एफर्ट नहीं डाल रहे हो और वो रेगुलरली आपको कुछ ना कुछ पैसे कमा के दे रहा है। यही एक सोर्स ऑफ इनकम हो जाता है पैसिवली जो आपके लिए काम कर रहा होता है। देखो कुछ तरीके होते हैं जैसे स्टॉक मार्केट, उसके अलावा ये ब्लॉगिंग भी काफ़ी ट्रेंड में रहता है। तो अगर आपको ई कॉमर्स में इंटरेस्ट है, पैसा कमाना चाहते हो ऑनलाइन अपनी वेबसाइट बना के ब्लॉग लिख लिख के, तो ये नॉलेज आप इस कोर्स में गेन कर सकते हो। अगर इंटरेस्ट है तो एनरोल करवा लेना। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर टेन। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Udemy boot camp how to create a stunning course unofficial. So दोस्तों जैसे मैंने बात करी इससे पहले वाले कोर्स के बारे में जहां पर कि आप एक पैसिव इनकम जनरेट करते हो, सिमिलरली यूडेमी में भी अगर आप अपना कोर्स बना के डाल देते हो तो ये भी आपको पैसिवली इनकम देता रहेगा। आपको एक बार एफर्ट डालना है, एक बार अपना कोर्स बनाना है, उसके बाद जितने लोग भी आपके कोर्स में एनरोल करवाएंगे तो उससे आपको एक इनकम जनरेट होगी। तो अगर आपको सीखना है किस तरह से आप अपना खुद का यूडेमी का कोर्स बना सकते हो और उसको पब्लिश कर सकते हो, जिससे कि आप उससे पैसिवली पैसे भी कमा सको और अपनी नॉलेज तो यार आप शेयर करने ही वाले हो काफ़ी सारे लोगों के साथ, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ हो जाती है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है तो यार आप इस कोर्स में एनरोल करवा के इस पूरे प्रोसीजर को समझ सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर इलेवन। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है the complete tele commuting course remote work work life. So दोस्तों अगर आपको टेली कम्यूटिंग में इंटरेस्ट है, आप ऑनलाइन कम्यूटिंग या फिर बोलने चालने या फिर कम्युनिकेशन करने में इंटरेस्टेड रहते हो, आपकी स्किल्स काफ़ी अच्छी है कम्युनिकेशन की, तो आप इसको एज अ करियर ले सकते हो और इसके बारे में सीख सकते हो किस तरह से आप इसको स्केल कर सकते हो, अपनी पर्सनल प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हो, ऑनलाइन रिमोटली कैसे काम कर सकते हो, क्या क्या अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, पूरी जानकारी इसके बारे में आप इस कोर्स में गेन कर पाएंगे। तो अगर आपका इंटरेस्ट है तो यार आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर ट्वेल्व।
टाइटल आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है मेडिटेशन मास्टर क्लास। तो दोस्तों अगर आपको हेल्दी रहना है, फिट रहना है, तो मेडिटेशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है जो कि आपको डेली लाइफ में ज़रूर से प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो अगर उसके कुछ रूल्स के बारे में, कुछ कंसेप्ट्स के बारे में सीखना है, अगर आप मेडिटेट नहीं कर पाते हो तो यहाँ पर सिखाया जाएगा कि किस तरह से आप अपने आपको सेल्फ कंट्रोल करके मेडिटेशन कर सकते हैं। तो अगर इंटरेस्ट है, मैं रिकमेंड करूंगा यार ज़रूर से हमें दिन में 10 से 15 मिनट कम से कम मेडिटेशन करना चाहिए। तो इंटरेस्ट है तो ज़रूर से यार एनरोल करवा लो। अगर आप और कुछ फिटनेस का करते हैं तो वेल एंड गुड है, लेकिन मेडिटेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारी हेल्थ की फिटनेस के लिए, माइंड के फिटनेस के लिए। तो आप एनरोल ज़रूर से करवा सकते हैं। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 13। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है learn to focus meditation and mindfulness for ADHD। So दोस्तों अगर आपने सुना होगा एडीएचडी एक बीमारी है, तो अगर इन सब चीज़ों से आपको दूर रहना है या फिर अगर ऐसा कोई पर्सन है जिसको आप चाहते हैं कि उसको कुछ बेनिफिट मिल सकता है, तो आप ये कोर्स उसको रिकमेंड भी कर सकते हो, जिससे कि शायद उसको कुछ बेनिफिट मिल जाए, तो किसी की हेल्प भी हो सकती है। तो अगर आपको खुद को इंटरेस्ट है, इसके बारे में जानकारी गेन करनी है या फिर किसी की हेल्प करनी है, तो आप एनरोल करवा सकते हैं। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर 14। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है robo author content writing automation 2021 part 10। So दोस्तों अगर यार आपको ब्लॉगिंग में इंटरेस्ट है तो ये एक प्रोसेस है जहाँ पर कि आप ब्लॉगिंग में जो अपना कंटेंट लिखते हो ना यार, उसको ऑटोमेट कर सकते हो, जिसको आपको खुद डेली डेली मैनुअली अपना जो टेक्स्ट है, आपका कंटेंट है, लिखना ना पड़े। तो उसी के लिए ये कोर्स बनाया गया जिसका नाम है रोबो ऑथर। तो अगर आपको कंटेंट राइटिंग के बारे में डिटेल में प्रोसीजर समझना है कि इसको आप ऑटोमेट कैसे कर सकते हो, तो ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में गेन कर पाएंगे। तो अगर इंटरेस्ट है तो ज़रूर से एनरोल करवाना। ब्लॉगिंग करना चाहते हो या फिर सीखना चाहते हो तो ये चीज़ आपको काफ़ी हेल्प करेगी। आपका मैनुअल एफर्ट, आपका टाइम बहुत ज़्यादा सेव होने वाला है, तो मिस मत करना। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर 15। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है video editing with Avid Media Composer first for beginners. हो दोस्तों अगर आप एक ऐसी फील्ड में हो या फिर इस फील्ड में जाना चाहते हो जहां पर आप वीडियो एडिटिंग करके कुछ पैसा कमाओ, तो ये सोर्स आपके लिए काफ़ी बड़े रहने वाला है, एविड मीडिया कंपोजर। इसके बारे में अगर आपको एक जानकारी को गेन करना है, काफ़ी शॉर्ट जानकारी है, 34 मिनट्स का वीडियो मिलेगा कंटेंट आपको यहाँ पर, लेकिन अगर इसका ओवरव्यू के बारे में आपको सीखना है तो एनरोल करवा सकते हो, बिल्कुल फ्री में कोर्स अवेलेबल है। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर 16। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है रेफरल मार्केटिंग मास्टरी 2022। सो दोस्तों अगर आपको मार्केटिंग स्ट्रैटेजी के बारे में जानकारी गेन करनी है कि कैसे रेफरल मार्केटिंग से आप पैसे कमा सकते हो या फिर रेफरल मार्केटिंग किस तरह से स्ट्रैटेजी को फॉलो करते हुए काफ़ी अच्छे तरीके से करी जाती है, जो कि आपको या फिर आपके बिजनेस के लिए, आपके प्रोडक्ट के लिए या फिर आपकी जॉब के लिए आपको हेल्प कर सकती है, तो ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में गेन कर पाएंगे। अगर इंटरेस्ट है तो एनरोल करवा सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ। इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर 17। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है digital forensics master class learn Digital forensics A to Z. So दोस्तों अगर आपको नॉलेज होगी तो आज की डेट में डिजिटल फॉरेंसिक्स की रिक्वायरमेंट डे बाय डे बढ़ती जा रही है। तो अगर आपको नेटवर्क सिक्योरिटी, डिजिटल फॉरेंसिक्स वाली फील्ड में इंटरेस्ट है तो यार इस कोर्स को मिस मत करना, बिकॉज काफ़ी अच्छा कोर्स है, अच्छा डिटेल्ड कंटेंट अवेलेबल है 11.5 आवर्स का। तो एनरोल करवा के एक चांस दे सकते हो और इस नॉलेज को गेन कर सकते हो। तो चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आ जाता है कोर्स नंबर 18। टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है learn WordPress and using WordPress to make six figures online. So दोस्तों यहाँ पर ये जो बात करी जा रही है कि आप सिक्स फिगर की इनकम जनरेट करने वाले वर्डप्रेस की मदद से, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक टच ब्लॉगिंग का भी आ जाता है। तो अगर आपको सीखना है कि कैसे बहुत आसानी से एक ब्लॉग बनाया जाता है तो वर्डप्रेस एक ऐसा तरीका है जहां पर बहुत आसानी से अपनी वेबसाइट बना सकते हो, जहां पर आप ब्लॉगिंग कर सकते हो और काफ़ी आसानी से यहां पर आप पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो। तो अगर इंटरेस्ट है पैसिव इनकम वाली फील्ड में, या फिर वर्डप्रेस के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हो, या फिर वेब डेवलपमेंट के बारे में जानकारी गेन करना चाहते हो, तो ये एक ऐसा कोर्स है जो आपको काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में सिखाएगा, साथ ही में ये भी बताएगा कि कैसे पैसे कमाए जाते हैं ऑनलाइन। दोस्तों अगर इंटरेस्ट है तो ज़रूर से एनरोल करवा सकते हो, काफ़ी अच्छा कोर्स रहने वाला है, आपको काफ़ी डाइवर्स नॉलेज मिलने वाली है। चल लेते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 19। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है IP addressing and subnetting zero to hero. So दोस्तों अगर आपको सीखना है कि कैसे आईपी बनाई जाती हैं, जो यूआरएल होते हैं जो दिन भर आप यूज़ कर रहे हो, जैसे कि W W W dot YouTube dot com, इस तरह से इनके पीछे एक आईपी होती है, कैसे नेटवर्क को डिवाइड करा जाता है, कैसे आईपीज़ उनको अलाइन करी जाती हैं, ये सारी नॉलेज आप इस कोर्स में गेन करने वाले हो। बहुत अच्छा कोर्स है, अगर आपको इंटरेस्ट है नेटवर्क सिक्योरिटी के बारे में जानकारी गेन करने के लिए, आईपी एड्रेसिंग सबनेटिंग के बारे में जानकारी गेन करने के लिए, तो एनरोल करवा सकते हो और इस नॉलेज को बहुत आसानी से, बहुत बढ़िया तरीके से बिल्कुल फ्री में गेन कर सकते हो। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ एंड इसका नंबर आता है कोर्स नंबर 20। टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है H T M L five and C S S three build two responsive websites in Hindi and Urdu. So दोस्तों अगर आप हिंदी लैंग्वेज में, उर्दू लैंग्वेज में आसानी से किसी चीज़ को पढ़ना चाहते हो, जैसे कि वेब डेवलपमेंट, और आप एक वेबसाइट बनाना सीखना चाहते हो, H T M L five and C S S three सीखना चाहते हो, तो यार आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। काफ़ी अच्छा कोर्स आपके लिए रहने वाला है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड ये कोर्सेज आप सभी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहे होंगे। अगर अच्छी लगती है तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को यार अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। Thank you for watching this video. Have a nice day, keep rocking, bye bye. मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Till then stay healthy, stay safe.